नमस्कार हेडलाइन्स बिहार देख रहे हैं मैं हुआ आपके साथ बिर्जु सिंग हर्मान जैती के मौके पर सुभायात्रा पर पत्थराव होने के बाद सुर्खियों में आए जहागीर पूरी में नगर निगम की टीम अवैध कबजों पर कारवाई की है कारवाई की तस्वीर आपके सामने हैं इस दोरान कई बुल्डोजर ने कारवाई करते हुए अवैध हैत्ति कर्मन को गिराया है हलाकि सुप्रिम कोर्ट ने इस कारवाई पर यथा इस्तिती बरकरा रखने का आदेश दिया था लेकिन आदेश के ठीक दो गंटे बाद भी तोर फोर चलता रहा है तस्वीर जहागीर पूरी की है एक तरफ बुल्डोजर चलाय जा रहा है सोशल मीडिया पर इस महिला की वीडियो खूब तेजी से वारल हो रहा है खूब अलोचनाय हो रही है कि महिला किस प्रकार से बिलख रही है रो रही है रिक्वेस्ट कर रही है गिरगा रही है बावजूद जो है वो बुल्डोजर चलता हुआ नजर आ रहा है उसके बावजूद बता दे कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पे रोक लगा दिया था या था इस रोक लगा दी बावजूद जो है बुल्डोजर जो है वो दो घंटे बाद तक चलता रहा है बता दे कि हिंसा मावले में एक आरोपी के वकील राजेस कौसिक ने बताया कि आरोपी गुलाम रसूल उर्फ गुल्लू और दिलसान को तीन दीन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है दोनों को आज आदारत में पेश भी किया गया है लेकिन इस बीच बता दे कि सुप्रीम कोर्ट के आदेस आता है उसके दो घंटे बाद तक बुल्डोजर वहाँ पे चलता हुआ नजर आता है अवैद अतिकरवन पर बुल्डोजर चलता हुआ नजर आता है उस बीच एक तस्वीर सोशल मेडिया पर खूब तेजी से वारल हो रही है एक महिला जो बुल्डोजर के सामने खड़ी है और बिलख रही है गिरगिडा रही है लोगों से कि किसी तरह से छोड़ दिया जाए बावजूद जो है वो बुल्डोजर वहाँ चलता हुआ नजर आ रहा है सबसे बड़ी बात कि सुप्रीम कोर्ट का आदेस था क कि अभी इसको कुछ नहीं किया जाएगा लेकिन आदेस के दो घंटे बाद इतनी भी जल्दिवाजी क्या थी जो बुल्डोजर चलाय जा रहा है वही सुप्रीम कोर्ट के आदेस आने के बाद भी हाला कि दो घंटे बाद इन तमाम चीजों पर विराम लग गया जब से वहाँ पे बिलक रही है रो रही है हाथ जोर कर रिक्वेस्ट कर रही है कि उनके घरों को छोड़ दिया जाए बुल्डोजर नहीं चलाय जाए लेकिन वहाँ पे बुल्डोजर जो है वो चलता हुआ नजर आता है वाइरल वीडियो के साथ आपको छोड़ जाते हैं झाल